इसके अलावा प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत हजारों घरों का भी आज यहां उद्घाटन और शिलान्यास किया गया है। ये सारे घर सूरत के गरीब बहन भाइयों के जीवन को समृद्ध करने वाले हैं। भाइयों और बहनों, बीते साढ़े चार वर्षों में शहर में रहने वाले गरीब भाई बहनों के लिए तेरह लाख से अधिक घर बनाए जा चुके हैं। सड़तीस लाख घरों पर काम चल रहा है और शहरों में नए सत्रह लाख सेवेंटी लाख सेवेंटी लाख सेवन जीरो सत्तर लाख नए और बनाने के लिए सरकार स्वीकृति दे चुकी है। इसी तरह देश के ग्रामीण इलाकों में भी साल 2014 के बाद से एक करोड़ तीस लाख से ज्यादा घरों का निर्माण किया जा चुका है। वो उस घर में रहने के लिए चले गए हैं। ये दिवाली भी उन्होंने अपने घर में मनाई। ये संख्या अपने आप में कितनी बड़ी है, इसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि पहले की सरकार ने, और ये आंकड़ा भी जरा सूरत के लोग याद रखें, उनके कार्यकाल में 25 लाख घर बनवाए थे। कितने? कितने? 25 लाख। कितने? जरा बताइए ना कितने? 25 लाख घर बनवाए थे। गरीब को अपने बेघर भाई बहनों को पक्की छत मिले, इसके लिए आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार एक करोड़ तीस लाख मकान बना दिए। एक करोड़ तीस लाख। उनके कालखंड में कहां 25 लाख और हमारे चार साल में कहां एक करोड़ तीस लाख। अगर मैं जितना काम कर रहा हूं उतना उनको करना होता तो और 25 साल लग जाते हैं। इतना ही नहीं, किसी सरकार ने पहली बार मध्यम वर्ग के लिए भी, और मैं सूरत और शहरों के लोगों से आग्रह करूंगा कि इस बात को समझें, कितनी बड़ी मदद आपको हो सकती है, इसका फायदा उठाइए आप।
पहली बार हमारे देश में ये योजना हमारी सरकार बनने से पहले नहीं थी। अगर मध्यम वर्ग का परिवार का व्यक्ति अपना घर बनाना चाहता है, बच्चे बड़े हुए हैं, नया घर लेना चाहता है, कोई व्यवस्था नहीं थी। मध्यम वर्ग को उसके नसीब पर छोड़ दिया गया था। हमने आकर के पहली बार मध्यम वर्ग के लिए भी घरों की एक नई कैटेगरी बनाकर उसे ब्याज में राहत का अभियान चलाया हुआ। और इससे फायदा क्या होता है? एक अनुमान के तहत अगर मध्यम वर्ग का व्यक्ति 20 लाख रुपए का लोन लेता है और उस 20 लाख रुपए के लोन से प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत मकान बनाने जाता है तो उसके ब्याज में कटौती की जाएगी और उसका परिणाम ही आएगा कि जब पूरे मकान के पैसे बैंक को वापस देगा तब तक करीब करीब 6 लाख रुपए की बचत हो रही है उसको। यानी मध्यम वर्ग के परिवार को एक घर बनाने में 6 लाख रुपए की बचत। हिंदुस्तान में इतनी सरकारें आकर के गई, न किसी सरकार ने सोचा था, न किसी सरकार ने किया था। ये हमारे में दम है कि भारत के बढ़ते जाते मध्यम वर्गीय परिवारों की हम चिंता करते हैं। और इसके साथ सबसे बड़ा लाभ मध्यम वर्ग के उन युवाओं को मिला है जो कैरियर की शुरुआती वर्षों में ही अपना घर खरीदने की इच्छा रखते हैं। कुछ लोग सवाल पूछते हैं कि नोटबंदी से क्या फायदा हुआ? उन्हें ये सवाल उन युवाओं से भी पूछना चाहिए जिन्हें नोटबंदी के बाद कम हुई घरों की कीमतों का लाभ मिलना शुरू हुआ है। उस गरीब और मध्यम वर्ग से सवाल पूछना चाहिए जिसका घर का सपना अब साकार होना संभव हुआ है। वरना नोटबंदी से पहले किस तरह रियल एस्टेट सेक्टर में काला धन हावी था, और सूरत वालों को तो इसका भली भांति पता है। बड़े बड़े दिग्गजों के नाम जानते हैं आप। भाई और बहनों, हमारी सरकार ने RERA कानून बनाकर यह भी सुनिश्चित किया है कि गरीब और मध्यम वर्ग के लोगों की कमाई हाउसिंग प्रोजेक्ट्स में फंसनी नहीं चाहिए। RERA कानून के तहत तीस पैंतीस हजार बिल्डरों ने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया है और तय नियम के मुताबिक लाखों घरों का निर्माण कर रहे हैं।